बीते दिनों भारत ने G20 के शिखर सम्मेलन की मेजबानी की। इस मेजबानी के इतर कई अन्य देशों के साथ, कई अन्य पक्षों के साथ, कई अन्य संस्थानों के साथ भारत ने साझेदारी की, MoU पर हस्ताक्षर किए। इन्हीं में से एक है भारत मध्य पूर्व Europe Economic Corridor या India Middle East Europe Economic Corridor. दरअसल इस इकोनॉमिक कॉरिडोर को बनाने का मुख्य उद्देश्य है भारत का मध्य पूर्व से होते हुए यूरोप के साथ संबंध स्थापित करना, ताकि व्यापार, आर्थिक विकास को और बेहतर तरीके से सुनिश्चित किया जा सके। Drishti IAS के इन फोकस प्रोग्राम में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि शुक्ला और आज हम चर्चा करने वाले हैं इसी स्पेशल इकोनॉमिक कॉरिडोर के बारे में जो भारत को Middle East के साथ कनेक्ट करेगा और भारत को यूरोप के साथ कनेक्टिविटी प्रदान करने में महत्वपूर्ण सहायता या मदद प्रदान करेगा। आइए देखते हैं आज के हमारे विषय को। हमारा विषय है India-Europe Economic Corridor क्या है और इसे कौन बना रहा है, उसके पीछे महत्वपूर्ण मकसद क्या है। आइए देखते हैं सबसे पहले कि आज हम किन खास बिंदुओं पर चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले देखेंगे खबर, खबर के बाद यह खबर सुर्खियों में क्यों आ गई है, इसके बाद यह जानेंगे कि भारत यूरोप आर्थिक गलियारा या India Middle East Europe Economic Corridor यह क्या है, ठीक है। इसके बाद जानेंगे कि ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट के लिए साझेदारी यानी partnership for global infrastructure investment यानी PGII यह क्या है, ठीक है। इसके बाद जानेंगे कि हमें PGII की जरूरत क्या क्यों पड़ी है, यानी जो चीन का BRI initiative है, इसकी पहल है, यानी बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो चीन की पहल है, इसके विकल्प के तौर पर कैसे PGII को देखा जा रहा है यह समझेंगे। अंत में जानेंगे कि PGII पहल में किन चीजों की घोषणा की गई है, यानी PGII पहल के तहत किन किन देशों में इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास की बात की गई है। अंत में एक प्रश्न होगा जो कि प्रीलिम्स के लेवल पर होगा, इसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। तो चलिए बढ़ते हैं। आप यह भी बता दीजिएगा कि यह पूरा जो विषय है, यह टॉपिक है, यह सामान्य अध्ययन के किस प्रश्न पत्र से संबंधित है, इस बात का आपको जवाब देना है कमेंट सेक्शन में। यदि आप इस पूरे सेशन का pdf चाहते हैं तो Drishti IAS के इनफोकस telegram channel को आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं और देखते हैं सबसे पहले यह खबर। खबर the Indian express में प्रकाशित की गई है। खबर है India-Europe Economic Corridor, what is the partnership for global infrastructure investment that is behind the project, यानी जो India-Europe Economic Corridor बनाया जा रहा है ये किस पहल के तहत बनाया जा रहा है? यह बनाया जा रहा है PGII पहल के तहत।
Partnership for global infrastructure investment जो पहल है, इनिशिएटिव है, इसी के तहत बनाया जा रहा है India-Europe Economic Corridor को। तो आइए देखते हैं इन सभी मुद्दों को, इन सभी चर्चाओं को। लेकिन सबसे पहले यह खबर में क्यों है, अभी हमने बात की कि भारत ने G20 शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है और इसमें विभिन्न देशों के साथ कई MoU पर हस्ताक्षर हुए हैं, जिनमें से एक MoU पर हस्ताक्षर किया गया है किस पर? भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारे पर, यानी इसमें India Middle East Europe economic corridor शामिल है। इसी पर भी हस्ताक्षर किया गया है और इसके तहत इस कॉरिडोर को बनाए जाने की बात की जा रही है। इस कॉरिडोर के जरिए ध्यान रखिएगा, यानी यदि हम बात करें IMEC कॉरिडोर के बारे में, तो इस कॉरिडोर के जरिए कुछ रेलवे लाइंस बनाई जाएंगी, ठीक है, और कुछ समुद्री मार्ग, समुद्री मार्गों का इस्तेमाल करके इस कॉरिडोर को बनाया जाएगा। यानी भारत से यूरोप की कनेक्टिविटी को स्थापित करने के लिए इसके तहत रेलवे लाइनों और समुद्री मार्गों का इस्तेमाल किया जाएगा ताकि परिवहन के लिए गलियारे का एक बेहतर नेटवर्क हमें प्राप्त हो सके। ठीक, चलिए बढ़ते हैं और देखते हैं सबसे पहले कि आखिर यह कॉरिडोर है क्या, यानी भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारा क्या है। तो इसे देखने के लिए आप सबसे पहले इस इमेज को ध्यान से देखिए। इस इमेज में आपको पता चल जाएगा कि आखिर इस कॉरिडोर को कैसे विकसित किया जाएगा। इस कॉरिडोर को विकसित किया जाएगा भारत से, भारत के गुजरात वाले हिस्से से इसे मिडिल ईस्ट से जोड़ा जाएगा। किसके जरिए? समुद्री मार्ग के जरिए, ठीक है, जिसे ईस्ट कॉरिडोर के नाम से जाना जाएगा। ठीक है, यानी connecting India to Arabian Gulf. ध्यान रखिएगा, India से अरेबियन गल्फ को कनेक्ट करने के लिए जिस कॉरिडोर का इस्तेमाल किया जाएगा उसे कहा जाएगा ईस्ट कॉरिडोर। और इसके बाद इस ईस्ट कॉरिडोर के बाद हम मिडिल ईस्ट से कनेक्ट हो जाएंगे और मिडिल ईस्ट के लिए किस चीज का इस्तेमाल किया जाएगा? रेलवे लाइन का। यानी अभी तक भारत से मिडिल ईस्ट के लिए हमने समुद्री मार्ग को चयन किया, अब पूरे मिडिल ईस्ट में रेलवे लाइन का विकास किया जाएगा और फिर इसके बाद मिडिल ईस्ट के इस कॉर्नर से यूरोप में कनेक्टिविटी प्रदान करने के लिए फिर से समुद्री मार्ग का इस्तेमाल किया जाएगा, समुद्री मार्ग का विकास किया जाएगा। इस तरीके से भारत से यूरोप के बीच कनेक्टिविटी स्थापित हो जाएगी। ठीक है, और यदि बात करें मिडिल ईस्ट से जो यूरोप के लिए कनेक्टिविटी होगी उसे नदर्न कॉरिडोर के रूप में जाना जाएगा, जिससे मिडिल ईस्ट से यूरोप तक कनेक्टिविटी हमें प्राप्त हो पाएगी। और इस पूरे कॉरिडोर को ही क्या कहा जा रहा है? India Middle East Europe economic corridor.
इसमें कौन कौन से क्षेत्र शामिल होंगे ध्यान रखिएगा, इसमें India शामिल होगा, इसके बाद India के बाद UAE से कनेक्टिविटी होगी, UAE के बाद देखिए Saudi Arabia से कनेक्टिविटी स्थापित होगी, Saudi Arabia के बाद जॉर्डन इसमें शामिल होगा, इजराइल इसमें शामिल होगा, इसके बाद समुद्री मार्ग के जरिए हम Italy से कनेक्टिविटी स्थापित कर पाएंगे, Italy के बाद ध्यान रखिएगा France से भी कनेक्टिविटी स्थापित होगी और अंत में Germany. और अभी जो हाल ही में MoU पर हस्ताक्षर हुए हैं, इन सभी देशों के साथ भारत ने हस्ताक्षर किए हैं। यानी अभी जो भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारे की बात चल रही थी, इनमें ये सभी देशों ने हस्ताक्षर किए हैं, जिसमें India ध्यान रखिएगा यानी Bharat, UAE, Saudi Arabia, Jordan, Israel, Italy, France और Germany शामिल है। आपको एक बात बहुत ठीक से याद रखनी होगी कि यदि यूपीएससी प्रीलिम्स में ऐसा क्वेश्चन फ्रेम करती है तो इसमें से ये किसी और देश को ऐड कर सकती है और हो सकता है इसमें से किसी देश को हटा भी दे और आपसे पूछे कि निम्नलिखित में से कौन से देश या कौन से क्षेत्र भारत यूरोप या भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारे में शामिल नहीं है, ठीक है, या शामिल है, ऐसा प्रश्न यूपीएससी फ्रेम कर सकती है। अब बात करते हैं भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारे के बारे में। तो दरअसल यह एशिया, अरब की खाड़ी और यूरोप के बीच एक एकीकरण के लिए एक गलियारे के निर्माण की बात करता है, ताकि एक गलियारे का निर्माण हो सके और आर्थिक विकास इस पूरे क्षेत्र का सुनिश्चित हो सके, इन सभी को एक मार्केट प्रदान मिल सके, एक मार्केट की प्राप्ति हो सके, ठीक है। यानी एक एकीकरण के माध्यम से आर्थिक विकास में सहायता के लिए ही इस कॉरिडोर के निर्माण की बात चल रही है। यह परियोजना किसके मध्य किसके माध्यम से संचालित की जाएगी, यानी इस कॉरिडोर को बनाया जाएगा partnership for global infrastructure investment के जरिए। ध्यान रखिएगा, इस परियोजना को partnership for global infrastructure investment के एक हिस्से के रूप में शुरू किया जाएगा। ध्यान रखिएगा, यहाँ पर PGII अपने आप में महत्वपूर्ण है क्योंकि इसे चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के विकल्प के तौर पर देखा जा रहा है, ठीक है। इसके तहत क्या किया जाता है, यानी हम बात करें PGII के तहत क्या किया जाता है, तो इसके तहत बुनियादी ढांचा परियोजनाओं के लिए वित्त पोषण के लिए पश्चिम के नेतृत्व से सहायता प्राप्त होती है। या मान लें PGII क्या है, तो जो पश्चिमी देश हैं, पश्चिमी क्षेत्र हैं, वे देश आपस में मिलकर वित्त पोषण के माध्यम से विभिन्न देशों में इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास के लिए वित्त प्रदान करते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और इसे ही कह दिया जाता है PGII पहल। इसे चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के जवाब के तौर पर या विकल्प के तौर पर देखा जाता है। यदि बात करें PGII की, तो PGII के माध्यम से ग्लोबल साउथ में बुनियादी ढांचे के अंतराल को कम किया जा सकता है। दरअसल अभी जो G20 की बैठक हुई थी तो उसमें खुद भारतीय प्रधानमंत्री जी ने यह बात कही है कि यदि हम PGII को अपनाते हैं या PGII को एक बेहतर विकल्प के तौर पर देखते हैं दुनिया में, तो इसके माध्यम से जो, चूंकि हम सभी जानते हैं कि साउथ वाले जो देश हैं, यदि आप ग्लोब में नजर डालें तो जो साउथ वाली कंट्रीज हैं, मैक्सिमम ऐसी कंट्रीज हैं जो डेवलप नहीं है, जबकि नॉर्थ की कंट्रीज काफी डेवलप हो चुकी हैं। तो ऐसे में साउथ वाली जो कंट्रीज है उनमें डेवलपमेंट के लिए उनमें जो खाई पैदा हो चुकी है बुनियादी ढांचे के तौर पर यदि हम देखें उत्तरी देशों या उत्तरी क्षेत्रों के संदर्भ में, तो उनमें अभी भी इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत है। ऐसे में बुनियादी ढांचे के विकास के लिए जरूरी है कि वित्त पोषण की आवश्यकता को पूरा किया जा सके और PGII के माध्यम से देश इन क्षेत्रों में जो बुनियादी ढांचे हैं उसके विकास की ओर ध्यान देना चाहते हैं। तो ये तो देखा हमने इस कॉरिडोर के बारे में और PGII के बारे में। फिर भी एक और टर्म है, चूंकि यहाँ पर ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट एक महत्वपूर्ण चीज है, एक महत्वपूर्ण साझेदारी है, तो इसके बारे में भी जान लेते हैं कि इसे कब शुरू किया गया था। जी सेवन देशों के शिखर सम्मेलन में, और स्थान था, ध्यान रखिएगा, यूके। यूके में जब जी सेवन देशों का शिखर सम्मेलन चल रहा था वर्ष 2021 में, तब इसकी चर्चा चली थी और इसकी घोषणा हुई थी। और इसी की घोषणा के बाद निकल कर आया था PGII, यानी PGII का अस्तित्व कब आया? जी सेवन देशों के शिखर सम्मेलन के दौरान वर्ष 2021 में। ठीक, इस बात को ध्यान रखेगा। स्वयं अमेरिकी राष्ट्रपति जो बिडेन ने कहा कि यह एक build back better world framework की अवधारणा है, यानी इस दुनिया को, इस विश्व को हम अब बेहतर तरीके से बना सकते हैं, इसकी इसके फ्रेमवर्क के लिए एक अवधारणा के रूप में पेश किया जा सकता है। वर्ष 2022 में Germany में PGII को आधिकारिक तौर पर एक संयुक्त पहल के रूप में लॉन्च किया, क्योंकि इसमें विभिन्न देश शामिल थे। ये सभी देश जो पश्चिमी क्षेत्र में हैं वे विभिन्न देशों में इंफ्रास्ट्रक्चर के निर्माण की बात करते हैं, बुनियादी ढांचे के निर्माण की बात करते हैं। इसके माध्यम से PGII की शुरुआत हुई और PGII के माध्यम से ये वित्त पोषण की सहायता प्रदान करते हैं। तो ध्यान रखिएगा, ऑफिशियली इसे कब लॉन्च किया गया था? वर्ष 2022 में। कहां से लॉन्च किया गया था? ध्यान रखिएगा, Germany. और यह भी वही जगह थी जहां पर जी सेवन देशों का शिखर सम्मेलन चल रहा था, यानी अगले वर्ष का। ठीक है, सार्वजनिक और निजी निवेश के माध्यम से इसमें जो पूरा पार्टिसिपेशन है वह दिखाया जाता है। यानी किसी भी क्षेत्र में यदि हम ध्यान दें, जिस क्षेत्र के विकास की बात करते हैं हम, उस क्षेत्र में सार्वजनिक यानी जो सरकारी और निजी यानी प्राइवेट, इन दोनों के जरिए उस क्षेत्र में निवेश किया जाएगा और उस क्षेत्र के विकास की बात की जाएगी। ठीक है, इसमें सार्वजनिक और निजी निवेश के माध्यम से विकासशील देशों में बुनियादी ढांचे परियोजनाओं को वित्त पोषित किया जाएगा। इसके बारे में हमने अभी चर्चा भी की थी। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि जो वैश्विक लेवल पर बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव चल रहा है चीन के माध्यम से, तो वैश्विक स्तर पर जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है इसके वित्त पोषित बुनियादी ढांचे के एक विकल्प के तौर पर PGII को देखा जा रहा है। और यह किसे, किसने इसे शुरू किया है? जी सेवन कंट्रीज ने। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि जी सेवन देश कौन कौन से हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इससे जुड़े एक महत्वपूर्ण तथ्य को। यदि हम बात करें BRI और PGII के उद्देश्य के बारे में, किसका मुख्यतः उद्देश्य क्या है, चीन ने इसे क्यों शुरू किया था, यानी BRI को क्यों शुरू किया था, और पश्चिमी देश मिलकर PGII को क्यों शुरू करना चाहते हैं? तो इसका मुख्य उद्देश्य है वैश्विक व्यापार और सहयोगों को बढ़ावा देने के लिए सड़कों, बंदरगाहों, पुलों, संचार सेटअप आदि के माध्यम से महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचे के निर्माण के लिए देशों को सुरक्षित वित्त विकास या वित्त पोषण प्रदान करना। यानी जो देश अभी तक विकसित नहीं हुए हैं, जिन देशों में अभी भी बुनियादी ढांचे की जरूरत है, उनमें सड़कों, पुलों के निर्माण के लिए, उनमें रास्तों के निर्माण के लिए, संचार के सेटअप को बनाने के लिए वित्त पोषण की सहायता प्रदान करना ताकि उस पूरे क्षेत्र का विकास हो सके, इसी के लिए इन इनिशिएटिव को शुरू किया गया था। जब रोड, पुलों, सड़कों का विकास हो जाएगा तो पूरी दुनिया कनेक्टिविटी प्रदान करेगी। जब पूरी दुनिया में कनेक्टिविटी प्रदान होगी तो ऐसे में उन पूरे क्षेत्रों का विकास हो सकेगा, क्योंकि आवागमन जो है वह बेहतर हो सकेगा, सहयोग बढ़ेगा और वैश्विक व्यापार भी इससे बढ़ेगा। इसलिए इन पहलों की शुरुआत की गई है। अब आइए जानते हैं कि आखिर इसे BRI के विकल्प के के रूप में क्यों देखा जा रहा है, यानी PGII को BRI का विकल्प क्यों माना जा रहा है। यदि हम बात करें BRI के संदर्भ में तो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की शुरुआत हुई थी कब? 2013 में। चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने वर्ष 2013 में BRI की घोषणा की थी कि वे पूरी दुनिया में कनेक्टिविटी को स्थापित करने के लिए, खासकर यूरोप से चीन, चीन और फिर एशिया के कुछ क्षेत्रों में कनेक्टिविटी को स्थापित करने के लिए बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को शुरू कर रहे हैं और 2013 में इसकी शुरुआत की उन्होंने बात कही थी। इसका मुख्य उद्देश्य था चीन से यूरोप में, रोम से पूर्वी एशिया तक आने वाले जो भी प्राचीन व्यापार मार्ग थे उन मार्गों को पुनर्जीवित करना, ताकि उन मार्गों के माध्यम से व्यापार सुनिश्चित हो सके, विभिन्न देशों को ऋण अनुदान की सहायता प्रदान करना। लेकिन एक लेवल के बाद यह देखा जाने लगा कि बहुत सारे ऐसे देश हैं जिन्हें चीन इस हद तक ऋण और अनुदान की सहायता प्रोवाइड करा रहा है कि आने वाले भविष्य में वे देश उसे वापस चुका पाने में सक्षम नहीं होंगे। ऐसे में विभिन्न देशों ने या कहें पश्चिमी देशों ने चिंता जाहिर की और चिंता जाहिर करने के संदर्भ में ही उन्होंने PGII की शुरुआत करने की बात कही थी।
ताकि वे देश जो चीन के चंगुल में फंसते जा रहे हैं इकोनॉमिक तरीके से, क्योंकि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में केवल यह शामिल नहीं था कि बुनियादी ढांचे का विकास किया जाए, ऋण की सहायता प्रोवाइड कराई जा रही थी, अनुदान की सहायता प्रोवाइड कराई जा रही थी। इतना नहीं, उस पूरे क्षेत्र में विकास के लिए चीनी कंपनियों द्वारा अनुबंध कराया जा रहा था। ऐसे में पूरे क्षेत्रों पर चीन का कब्जा बढ़ता जा रहा था और ऐसे देखते हुए ही पश्चिमी देशों ने या कई अन्य देशों ने, कई अन्य संगठनों ने इस बात की शुरुआत की कि अब हमें पूरी दुनिया में कनेक्टिविटी प्रदान करने के लिए BRI का एक विकल्प देखना होगा और इसी के तौर पर PGII को देखा गया। यानी विभिन्न देशों को बुनियादी ढांचा परियोजनाओं के लिए जो BRI के माध्यम से ऋण उपलब्ध कराया जा रहा था, उसके विकल्प के तौर पर PGII को शुरू किया गया था। कई मामलों में ऐसा देखा जा रहा था कि चीनी कंपनियों को काम पूरा करने के लिए अनुबंध के तौर पर वहां पर काम करना पड़ रहा था, कब काम करते थे, इतना ही नहीं उन देशों पर पूरी तरीके से चीन का कब्जा दिखाई दे रहा था, तो इसलिए PGII को शुरू किया गया। ठीक है, इसके अलावा चीन की तरफ से यदि हम बात करें तो चीन कहता है कि उसने ऋण के माध्यम से विभिन्न देशों का विकास किया है। चीन के माध्यम से कई ऐसे वक्तव्य आए हैं जिसमें कहा है कि BRI से आर्थिक लाभ प्राप्त हुआ है, रोजगार का भी सृजन हुआ है, रोजगार के सृजन में मदद मिली है, लेकिन यह केवल एक पक्ष ही देखा जा रहा था। अब यदि हम बात करें कि भारत BRI का विरोध क्यों कर रहा था, तो भारत का BRI के विरोध करने का मुख्य मकसद यह था कि क्योंकि चीन क्या कर रहा था, वह भारत के उस हिस्से से गुजरने की कोशिश कर रहा था और पाकिस्तान को कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा था जो कि भारत का हिस्सा है और पाकिस्तान ने इस पर कब्जा कर रखा है। यदि हम भारत के उत्तरी क्षेत्र की ओर ध्यान दें तो आपने ध्यान रखा होगा कि भारत के मैप में इस तरफ पाकिस्तान ने अपना कब्जा कर रखा है और चीन इस पूरे हिस्से से पाकिस्तान से कनेक्टिविटी प्रदान करने की बात कर रहा था BRI के माध्यम से, जिससे क्या कहा गया है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। तो Bharat China Pakistan economic corridor का विरोध कर रहा था, इसलिए भारत ने इस BRI का भी विरोध किया। भारत ने चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे की बात कही कि यह भारत की संप्रभुता के खिलाफ देखा जा रहा है, भारत की अखंडता के खिलाफ है, क्योंकि यह क्षेत्र भारत का हिस्सा है। ठीक है, अब बात करते हैं PGII के बारे में। तो चूंकि हमने देखा कि BRI जो पहल है चीन की, यह ट्रांसपेरेंट नहीं है, पारदर्शी नहीं है, जबकि जी सेवन देशों ने साफ कहा कि हमारा partnership for global infrastructure investment जो प्रोजेक्ट है, जो पहल है, यह पूरी तरीके से ट्रांसपेरेंट होगा, पूरी तरीके से पारदर्शी होगा। इसके माध्यम से हम यह भी ध्यान रखेंगे कि जलवायु परिवर्तन पर किसी भी प्रकार का नकारात्मक प्रभाव ना पड़े। यानी जलवायु परिवर्तन से संबंधित जो महत्वपूर्ण मुद्दे हैं उन्हें ध्यान में रखकर ही विभिन्न देशों में इंफ्रास्ट्रक्चर का विकास किया जाएगा। ठीक है, यानी इसे पूरी तरीके से पारदर्शी पहल के रूप में देखा गया और बुनियादी ढांचे के निर्माण में जलवायु परिवर्तन जैसे मुद्दों को ध्यान से या बहुत बेहतर तरीके से देखने की बात इसके तहत की गई। इसके अलावा यह भी कहा गया कि हमारा जो PGII Project है इसके तहत हम लैंगिक समानता पर भी ध्यान देंगे, हम इसके तहत स्वास्थ्य बुनियादी ढांचे पर भी ध्यान देंगे। ये भी हमारे मुख्य उद्देश्यों के या फोकस वाले बिंदु में शामिल है। यानी PGII के माध्यम से हम केवल देशों के बुनियादी ढांचे के विकास पर ही ध्यान नहीं देंगे, उसमें हॉस्पिटल की भी निर्माण की बात की गई है, उसमें विभिन्न वंचित वर्गों के इलाज की भी बात कही गई है, उसमें विभिन्न नेत्र चिकित्सा से पैच नेत्र चिकित्सा से संबंधित हॉस्पिटल्स के निर्माण की बात कही गई है, इसकी श्रृंखला शुरू करने की बात कही गई है। इसमें महिलाओं की जो स्वच्छता से जुड़ी जानकारी है, महत्वपूर्ण उत्पाद है, उन्हें भी भेजने की बात कही गई है। इसमें कहा जा रहा है कि यह लैंगिक समानता पर ध्यान रखकर बनाया जा रहा है, केंद्रित किया गया है और स्वास्थ्य बुनियादी ढांचे पर भी ध्यान देने के लिए इसकी इसकी शुरुआत की गई है। यानी कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की तरह बिल्कुल भी इसे नहीं लिया जा रहा है, यह सभी देशों के विभिन्न पक्षों पर ध्यान लेकर इसे केंद्रित करके इस परियोजना को शुरू किया जा रहा है। इसमें सरकारी और निजी दोनों ही क्षेत्रों से वित्त पोषण शामिल होगा, यानी इसमें पार्टिसिपेशन किनका होगा, सरकारी क्षेत्रों का भी होगा और निजी क्षेत्रों का भी होगा। पब्लिक एंड प्राइवेट दोनों ही सेक्टर के माध्यम से यह जो वित्त पोषण है सुनिश्चित किया जाएगा। इसके अलावा एक और बात कही गई है कि जो PGII के तहत फंड उपलब्ध कराया जाएगा वह न तो अनुदान होगा न ही फंड होगा, वह केवल ऋण होगा जिसे वापस करना होगा। यानी किसी भी देश पर आप आश्रित नहीं हो जाएंगे इस चीज के लिए कि आपने उस देश से यदि सहायता ले ली है तो अब आप उस देश के के अंदर आ गए हैं या उसके अंडर आ रहे हैं या आप उस पर आश्रित हो गए हैं। ठीक है, यानी इसके तहत कहा गया है कि यह पूरी तरीके से क्या है, ऋण है, यह ना तो दान है और ना ही सहायता है। ठीक है, ये तो हमने देखा विकल्प की जरूरत क्यों थी। अब आइए जानते हैं सबसे महत्वपूर्ण मुद्दे कि PGII पहल के हिस्से के रूप में अब तक किन चीजों की घोषणा की गई है। यानी PGII की शुरुआत तो वर्ष 2021 के बाद 22 में ऑफिशियली हो गई थी, तो इन वर्षों में अभी तक किन किन क्षेत्रों में फोकस किया गया है। यदि हम बात करें PGII के तहत अभी तक पहलों के बारे में, तो इसमें इंडोनेशिया सहित अन्य देशों में स्वच्छ ऊर्जा, दूरसंचार आदि कई परियोजनाओं की घोषणा कर दी गई है। इसके अलावा इसमें वित्त पोषण के परिणामों में से एक स्वास्थ्य बुनियादी ढांचे पर निवेश की बात की जा रही है, यानी इंडोनेशिया जैसे विभिन्न क्षेत्रों में स्वास्थ्य बुनियादी ढांचे पर निवेश की बात इसके तहत की गई है। इसके अलावा यदि हम भारत की बात करें तो PGII के तहत अमेरिकी एजेंसी है जिसका नाम है अंतर्राष्ट्रीय विकास वित्त निगम, तो अंतर्राष्ट्रीय विकास वित्त निगम के ने कहा है कि भारत के स्वास्थ्य बुनियादी ढांचे में 15 मिलियन डॉलर से भी अधिक का निवेश वे करेंगे, जिसके माध्यम से विभिन्न वंचित वर्गों के लिए सर्जरी यहाँ पर उपलब्ध हो पाएगी। नेत्र क्लिनिकों की पूरी की पूरी श्रृंखला भारत में शुरू की जाएगी। इसके अलावा जो गैर महानगरों में रहने वाली महिलाएं हैं, जो वंचित महिलाएं हैं, उनके स्वास्थ्य के लिए विशेष तौर पर प्रावधान किए जाएंगे। उन्हें सुरक्षित और किफायती महिला स्वच्छता उत्पाद सैनिटरी उपलब्ध करवाया जाएगा, जो कि इसी इनिशिएटिव के तहत शामिल किया गया है। इसके अलावा यूरोपीय संघ ने ग्लोबल गेटवे कार्यक्रम के माध्यम से कहा है कि वे वर्ष 2021 से 27 के बीच में विभिन्न देशों में इंफ्रास्ट्रक्चर विकास के लिए 300 बिलियन का निवेश करेंगे। कितनी? 300 बिलियन का निवेश करेंगे, जिसमें से उन्होंने यह भी स्पष्ट कर दिया है कि इसमें आधा अफ्रीकी क्षेत्रों में निवेश करेंगे। अफ्रीका के क्षेत्रों में विकास के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर या बुनियादी ढांचे के विकास के लिए ब्रिटिश काम करेंगे या यूरोपीय संघ काम करेगा। इसके अलावा अफ्रीका, लैटिन अमेरिका और कैरेबियन, एशियाई, प्रशांत और पश्चिमी बाल्कन में 90 से भी, से भी अधिक परियोजनाओं को शुरू करने की बात चल रही है। इसके अलावा अब बात करें कि PGII शुरू हो गया है और देखा जा रहा है कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के की आलोचना के बाद चीन ने इसमें सुधार करने की भी बात कही है। चीन ने खुद कहा है, यानी शी जिनपिंग ने वर्ष 2019 में कहा है कि अब हम बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत Green BRI के प्रति अधिक प्रतिबद्ध हैं, यानी अब हम Green BRI पर ध्यान देंगे, ग्रीनरी पर ध्यान देंगे। इसमें यानी इस इस चीज में भी वे सुधार की बात कर रहे हैं। इसके अलावा यह भी किया जा रहा, लगातार देखा जा रहा है कि चीन BRI के जो नकारात्मक पक्ष है उनमें सुधार कर रहा है ताकि विभिन्न देश इसकी ओर आकृष्ट हों। एक और बात यह भी निकाली जा रही है कि जितना निवेश चीन अपनी ओर खींच सकता है उतना अभी यूरोपीय देश या PGII के तहत नहीं प्राप्त किया जा सकता। यानी चीन के पास निवेश प्राप्त करना या चीन जितना निवेश कहीं कर सकता है उन पूरे क्षेत्रों में अपनी पैठ स्थापित करना चीन के लिए ज्यादा आसान है। यह बात एक लेख में निकलकर सामने आई है। इसके अलावा यह भी देखा जा रहा है कि यदि विभिन्न देश ध्यान दें कि BRI सुधर रहा है, की आलोचना के बाद इसमें कुछ सकारात्मक पहलू देखने को मिलते हैं, यदि यह ऋण पर फोकस होकर कार्य करेगा तो PGII और BRI दोनों ही विभिन्न जो विकासशील देश है उनके लिए बेहतर विकल्प के रूप में देखे जा सकते हैं। और बहुत, बहुत सारे ऐसे देश हैं जो फिर अंत में इन दोनों का लाभ ले सकता है, यानी PGII और BRI उपलब्ध विकल्पों में विविधता लाने में मददगार साबित होंगे। ऐसे में कहा जा सकता है कि यह शीर्ष पर पहुंचने की दौड़ में सभी पक्षों को लाभ प्रदान कर सकते हैं। चलिए देखते हैं अब आज के सेशन पर आधारित हमारा प्रश्न।
प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बीआरआई के तहत चीन ने Green BRI के प्रति अपनी प्रतिबद्धता पर जोर दिया है। दूसरा कथन है, पीजीआईआई के तहत अमेरिका द्वारा दिया गया फंड पूरी तरह अनुदान है। आपको बताना है उपरोक्त में से कौन सा सही कथन सही है, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। प्रश्न का सही जवाब कमेंट सेक्शन में देना ना भूलें। मिलते हैं हमारे अगले एपिसोड में, तब तक पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए। शुक्रिया।